पुलिस की सुरक्षा और गस्त की दावों की पोल उस्सा में खुल गई जब चोरों ने बठेन गे चौकी से कुछी दूरी पर सर्वोदे आता मिल में धावा बोल कर करीब 80,000 रुपे के आटे के कट्टे चोरी कर ले गए सुबह मील खोलने आए मालिक कैलाश अगरारिया ने देखा कि मिल के में गेट की कुण्डी टूटी हुई थी घटना की जानकारी तुरिन पुलिस को दीत पुलिस ने पिडित की तहरीर पर अग्याचोरों के खिलाफ रिपोर्ट दर्श कर जाँ शुरू कर दी शहर के महुला देवनगर कॉलोनी निवासी कैलाश अगरारिया ने बताया उनके घर से कुछी दूरी पर उनकी सर्वोदय आटा मिल है बीती रात मिल बंद कर अपने घर चले आए सुबह रविवार को जब मिल खोडने पहुँचे तो मेंगेट के कुंडी टूटी हुई थी अंदर जाकर देखा तो आटे के कट्टे गायब थे जिनको अग्याचोर किसी वाहन में भर कर चोरी कर ले गई पीडित ने बताया चोर मिल से 350 कट्टा 10 किलो और 50 कट्टे 5 किलो के जिनकी कीमत करीब 80,000 रुपई है चोरी की घटना की खबर लगते ही पुलिस भी मौके पर पहुँच गई पीडित की तहरीर पर पुलिस ने मामला दर्ज कर चोरों की तलाश शुरू कर दी है करीब 10 माँ पहले भी समील से चोरी की वारदात को चोरों ने अंजाम दिया था जिसका आज तक खुलासा नहीं हो पाया हैरत की बात ये है कि चोर रात में बठेंगे चोकी से कुछ ही दूरी पर आतमिल में चोरी करते रहे और गश्ट का दावा करने वाली पुलिस को घटना की भनक तक नहीं लगी पुलिस को घटना के बारे में सुबह तक भी खबर नहीं थी लोकेश गर्ग मत्रा समाचा 24 आज जो घटना हुए है चोरी की इसके बारे में बात नहीं है बहुत घटना है अभी तो जाड़े भी शुरू नहीं हुए और अभी तो इसकी आफायार जर्च कराएंगे पुलिस से दवा पर नहीं करके थाने जाएगा चोरी की जिए जो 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 चुरी होजी है कैसे क्या हुए कि अमने सुबह लगवक्त दस ग्यारे टनकी गाड़ी लोड कराई थी फड़ावाद के लिए शेस माले आपे बाकी रह गया था जो आज सुबह लोड़ होना था और हमारे लड़के लगवक्त साथ वजे यहां से अपने प्रितिष्टान को बंद करके बरावर में हमारा मकान है वहां पर चले गए जब सुबह यह मील पर आये तो इन्होंने देखा कि हम पर खुंदी टूटी हुई है जो अंदर घुसे पता लगा कि चूरी हो गई है लगवक्त इसमें साड़े तीन सो चार सो थेली ल लगवक्त 35-40 कॉंटल माल जो यहां पर लगा हुआ था उसको लोड़ करके अग्याद चूल ले गए भुसकता है टाटा चार साथ हो पिक अप हो कितने कीमत थी लगवक्त कीमत कम से कम 80-90,000